हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study with Poonam Jator के साथ। तो कल की वीडियो में हमने मंडी ज़िले की जो हिस्ट्री है वो कंप्लीट की थी। आज हम मंडी ज़िले के बारे में अदर फैक्ट जानेंगे, वहाँ के मंदिर, वहाँ की घाटियाँ, वहाँ के, वहाँ पे कौन कौन सी झीलें हैं, वहाँ का प्रशासनिक ढांचा, ये सब कुछ हम आज पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, ये है हिमाचल प्रदेश का मैप और ये जो है ये है मंडी डिस्ट्रिक्ट। तो इसकी सीमाएँ कितनी अदर ज़िलों के साथ लगती है? तो सबसे पहले ये वाला है Shimla, कुल्लू, ये कांगड़ा है, ये हमीरपुर है और ये बिलासपुर है और ये है solan. तो कितनों कितने ज़िले के साथ लगती है? One Kullu, two Shimla, three Solan, four Bilaspur, five Hamirpur and Kangra. ये सिक्स ज़िलों के साथ इसकी जो है सीमा लगती है, ठीक है। तो इसका कुल क्षेत्रफल है, जो मंडी डिस्ट्रिक्ट है उसका गठन हुआ था पंद्रह अप्रैल 1948 को और यहाँ का कुल क्षेत्रफल है तीन हज़ार नौ सौ पचास वर्ग किलोमीटर, तीन हज़ार नौ सौ पचास वर्ग किलोमीटर। और यहाँ की साक्षरता दर की बात की जाए तो इक्यासी पॉइंट पाँच तीन परसेंट यानी eighty one point five three percent है। और यहाँ का जनसंख्या घनत्व है दो सौ तिरपन यानी टू फिफ्टी थ्री। और यहाँ पे जो ग्राम पंचायतें हैं वो है चार सौ तिहत्तर और विकासखंड यहाँ पे है दस, विधानसभा क्षेत्र भी यहाँ पे है दस और लिंग अनुपात यहाँ पे है एक हज़ार सात यानी हज़ार पुरुषों के पीछे एक हज़ार सात यहाँ पे महिलाएँ हैं। और यहाँ पे अगर जनसंख्या की बात की जाए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार तो नौ लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ सतहत्तर के लगभग यहाँ की जनसंख्या है, ठीक है। अगले कंसेप्ट देख लेते हैं झील, जो यहाँ पे कौन कौन सी झील है। तो पहली है हमारी रिवालसर झील। रिवालसर झील ये आपको पिक्चर में दिख रही होगी, ये है रिवालसर झील और इसकी आकृति है चकोर। चकोर यहाँ की आकृति है और ये प्राकृतिक झील है और इसको त, तसोपोमा लोटस के नाम से भी जाना जाता है। तसोपोमा लोटस के नाम से कौन सी झील जानी जाती है? रिवालसर झील। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि रिवालसर झील को और किस नाम से जानते हैं? तो तसोपोमा लोटस के नाम से इसको जानते हैं। नेक्स्ट हमारी है पराशर झील। ये है पराशर झील जो आपको दिख रही है, ये पराशर झील है, ये एक प्राकृतिक झील है और इसके अंदर तैरता हुआ द्वीप है। कहाँ है ये? है जो ये वाला, ये है तैरता हुआ द्वीप, इसको कहते हैं तैरता हुआ द्वीप। तो ये कहाँ पर है, किस झील में है तैरता हुआ द्वीप? पराशर झील में। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसी कौन सी झील है जिसमें तैरता हुआ द्वीप है, तो कौन सी है? पराशर झील है। और वो कहाँ पर स्थित है? मंडी में स्थित है। अगली आती है हमारी कामरू नाग झील। ये है कामरू नाग झील जो आपको पिक्चर में दिख रही है। अगली आती है हमारी कुमारवाह झील, कुंत भयोग झील, सुखसार झील, कालासर झील एंड पंडोह झील। ये है पंडोह झील। पंडोह झील, पंडोह डैम भी है एक, ठीक है। अगली आती है हमारा वन्य जीव अभ्यारण्य। कितने हैं? तीन मेन है यहाँ पे, शिकारी देवी वन्य जीव अभ्यारण्य और नाग नारगू और बांदली। नारगू और बांदली ये वाले जो पिक्चर में दिख रही ये है वन्य जीव अभ्यारण्य। अगली आती है हमारी नदियाँ। कौन कौन सी नदियाँ हैं? ब्यास नदी, ऊहल नदी, बेकर खड, सोन खड एंड जीवड़ी खड। ये जो जीवड़ी, सोन, बेकर और ऊहल नदी है, ये सारी क्या है? ब्यास नदी की सहायक नदियाँ हैं और ये कहाँ पर बहती हैं? मंडी में बहती हैं, ठीक है। अगले आते हैं टेम्पल्स। भूतनाथ टेम्पल, अगर आपने हिस्ट्री के वीडियो नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो भूतनाथ जो मंदिर है वो मंडी शहर में स्थित है और इसका निर्माण पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में राजा अजबर सेन ने करवाया था। किसने करवाया था? राजा अजबर सेन ने। और ये है हमारा भूतनाथ का मंदिर। ये है भूतनाथ मंदिर जो कहाँ पर स्थित है? मंडी। मंडी में भी कहाँ पर है? मंडी शहर में ये स्थित है। अगला देख लेते हैं। अगला जो है वो है श्यामा काली मंदिर। ये है श्यामा काली मंदिर जो आपको पिक्चर में दिख रहा है। इसका निर्माण राजा श्याम सेन ने करवाया था। किसने करवाया था? श्याम सेन ने करवाया था और यह मंडी में स्थित है। राजा श्याम सेन ने करवाया था, ठीक है। अगला जो टेम्पल आता है वो आता है पराशर मंदिर। पराशर मंदिर का निर्माण बाणसेन ने करवाया था तेरह सौ छियालीस ईस्वी में पराशर झील के आसपास। ये पराशर झील के पास ही एक टेम्पल है, इसका नाम है पराशर मंदिर और इसका निर्माण करवाया था बाणसेन ने। कब करवाया था? तेरह सौ छियालीस ईस्वी में। अगला आता है हमारा मगरू महादेव मंदिर। यह मंदिर भी मंडी शहर में स्थित है। ये वाला है हमारा मगरू महादेव मंदिर। अगला आता है बटूक भैरव मंदिर। बटूक भैरव मंदिर भी कहाँ पे स्थित है? solan में, सॉरी मंडी में स्थित है। सिद्ध काली मंदिर, इसका निर्माण राजा राजा सिद्ध सेन ने करवाया था। ये वाला है सिद्ध काली मंदिर। और अगला आता है सिद्ध जापला, जालपा मंदिर, सिद्ध सिद्ध जालपा मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया था? सिद्ध सेन ने करवाया था। अगला आता है हमारा माधव राय मंदिर। माधव राय मंदिर का निर्माण सूरज सेन ने करवाया था और इनकी वहाँ पे चांदी की जो मूर्ति है, प्रतिमा है, वो बनाई गई थी माधव राय की और इनको मंडी का क्या है, कुल देवता के रूप में बनाया था। किसने बनाया था? सूरज सेन ने। और इनको राजगद्दी क्या की थी? भेंट की थी, राजगद्दी इनको समर्पित की थी माधव राय को, ठीक है। और ये मंदिर बनाया था। अगला है शंभू महादेव मंदिर। सिद्ध भद्रा मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया था? सिद्ध सेन ने करवाया था। अगला आता है यहाँ पे मेले। यहाँ पे कौन कौन से मेले हैं जो प्रसिद्ध हैं? यहाँ पे पहला मेला आता है शिवरात्रि। ये एक अंतर्राष्ट्रीय मेला है और अंतर्राष्ट्रीय होगा तो ऑब्वियसली बात है फेमस होगा। और ये मंडी शहर में, मंडी में मनाया जाता है और सात दिनों तक ये लगातार मेला चलता है और ये हिमाचल प्रदेश का फेमस मेला है। और अगला आता है माहूनाग मेला। माहूनाग मेला एक राज्य स्तरीय मेला है, जाता है। और लास्ट टॉपिक है इसका घाटियाँ, इमला बिमला घाटी। ये जो इमला बिमला घाटी है, शिकारी धार से पर लोगों के बीच में बिमला घाटी स्थित है। यानी शिकारी धार, जो शिकारी धार है वहाँ पे जो इमला बिमला घाटी है और करसोग की घाटी, करसोग इस घाटी में स्थित है। जो कर करसोग है वो इस घाटी में स्थित है, किसमें? इमला बिमला घाटी में। और चौहार घाटी भी है, जो ऊहल नदी के आसपास का पूरा एरिया है, उससे क्या बनता है? हमारी चौहार घाटी बनती है। ऊहल नदी को क्या माना जाता है? चौहार घाटी का निर्माता माना जाता है, ठीक है। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा? घाटियाँ पढ़ी, जिसमें हमने कौन कौन सी घाटी पढ़ी? इमला घाटी, इमला बिमला घाटी और चौहार घाटी। और हमने मंदिर में पढ़ा, मेलों में पढ़ा हमने छेशु मंदिर, सॉरी मेला, महान माहूनाग मेला और शिवरात्रि मेला। और हमने पढ़े मंदिर सिद्ध भद्रा मंदिर, शब्बू मंदिर, महादेव मंदिर। और हमने पढ़ा सिद्ध जालपा मंदिर और माधोराय मंदिर, मगरू महादेव मंदिर। और हमने पढ़ा पराशर मंदिर, श्यामा काली मंदिर, भूतनाथ मंदिर। और नदियाँ भी पढ़ी हमने, ब्यास नदी, ऊहल नदी, पेकरखट, सोनखट, चिउड़ी। ओके। और वन्य जीव अभ्यारण्य हमने यहाँ पे तीन पढ़े, कौन कौन से? शिकारी देवी, नारगू और बांदली, ठीक है। अगले हमने पढ़ी यहाँ पे झीलें, यहाँ पे मेन झीलें जो है रिवालसर और पराशर झीलें और पंडोह झीलें है, ठीक है। और अगली हम सबसे पहले हमने पढ़ा था कि इसका गठन कब हुआ था, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, और यहाँ का कुल क्षेत्रफल कितना है, तीन हज़ार नौ सौ पचास वर्ग किलोमीटर, और साक्षरता दर इक्यासी पॉइंट पाँच थ्री परसेंट है। तो ये कंसेप्ट थे इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट, और कुछ कंसेप्ट जो बच गए वो हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, और वीडियो चैनल पर जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.